Hey guys, welcome back. आज इस वीडियो में हम जिस smart watch के बारे में बात करने वाले हैं वो है ambrane की wise crest pro smart watch. और ये smart watch अच्छे खासे बड़े डिस्प्ले के साथ आती है जिसका साइज़ है 1.52 इंचेस का, और ये लूसिड डिस्प्ले बोलते हैं ambrane वाले, और ये 600 निट्स की पीक ब्राइटनेस के साथ आती है, तो सनलाइट में भी आप इस वॉच को अच्छे से ऑपरेट कर पाओगे। और इसमें यूनिपेयर की ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी मिल जाती है, सिंगल ब्लूटूथ चिप लगी हुई है, तो इसमें ब्लूटूथ कॉलिंग की भी कोई प्रॉब्लम नहीं जाएगी। और यार मैं इसके ब्लूटूथ कॉलिंग से ना काफ़ी इम्प्रेस हुआ हूँ, अच्छे से ये काफ़ी डिस्टेंस के साथ भी आपकी वॉइस को कैच कर लेती है। और
ब्रॉडबैंड और फिक्स्ड लाइन सेवाओं से संबंधित समस्याओं के।
स्पीकर क्वालिटी तो बहुत ही अच्छी है। बाकी अगर हम बात करें कि इसमें आपको एलसीडी डिस्प्ले मिल जाता है, फिर भी ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का इसमें ऑप्शन इन्होंने दिया हुआ है, और ये I P sixty eight water resistant के साथ आती है, तो आप इसको स्विमिंग में भी यूज़ कर सकते हैं। बाकी और भी चीज़ों के बारे में हम बात कर लेंगे, जैसे वॉच फेसेस, पासवर्ड लॉक भी मिल जाता है इसमें, और कई सारी चीज़ें हैं, सेटिंग के बारे में हम बात करेंगे। तो चलिए देख लेते हैं पूरा वीडियो। तो कर लेते हैं इसको अनबॉक्स और देख लेते हैं बॉक्स कंटेंट में क्या-क्या मिल जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे ये सील है, इसको कट करते हैं। Had a treat review us online. ये ambrane का आप क्यूआर कोड वगैरह जो भी सारी चीज़ें हैं डिटेल दी गई है इसमें, आप देख सकते हो। ये हमको मिलता है एक और क्यूआर कोड, तो और ये आपको पोको पिन वाला चार्जर मिल जाता है। ये रहा पोको पिन वाला चार्जर, ये आप देख सकते हो। ये हमारी वॉच है, और जो हमारे ये सिलिकॉन स्ट्रैप है, ये क्वालिटी काफ़ी अच्छी लग रही है मुझे, और ये ग्रीन कलर में मैंने मंगाया है इसको, ये आप देख सकते हो। बाकी अब मैं अगर बात करूँ इसके डिस्प्ले की, तो चलिए हम इसको निकाल लेते हैं स्टिकर इसका। तो ऑन आपको ऑन करने के लिए आपको ये ऊपर वाली जो बटन है इसको प्रेस करना पड़ेगा। ये देखिए, तो ऑन होते ही ambrane का लोगो आ जाता है आपके वॉच में। ये देखिए वॉच हमारी स्टार्ट हो चुकी है, और जो इसकी स्ट्रैप है वो 22 एम एम का है, तो आप मतलब ये चेंजेबल है, इसमें ये देखिए पिन लगी हुई है, तो आफ्टर मार्केट आप कोई भी दूसरा स्ट्रैप लगा सकते हैं। और ये बक्कल जो है ये भी आपको मेटल का मिल जाता है, ambrane की यहाँ पे ब्रांडिंग मिल जाती है, आप देख सकते हो, ठीक है। और हाँ, इसका मतलब थोड़ा सा सही लगा कि रगड़ वॉच है जैसे ना, तो एक पिन के साथ नहीं दिया है, इसमें डुअल पिन है, तो थोड़ा सा होल्डिंग अच्छी रहेगी, और डुअल यहाँ पे होल भी हैं पूरे पट्टे में इसके, तो अच्छा लगा मुझे। और बैक साइड में आपको डेडिकेटेड सेंसर मिल जाते हैं, यहाँ पे आप देखोगे ambrane की ब्रांडिंग मिल जाती है, डेडिकेटेड सेंसर मिल जाते हैं, और ये प्लास्टिक चार्जिंग और नॉइज़ कैंसिलेशन माइक्रोफोन मतलब मिल जाता है आपको। ये प्लास्टिक का पूरा ये पैनल है, इसमें एक यहाँ पे भी माइक मिल जाता है आपको, और ये आपका चार्जिंग पोर्ट मिल जाता है, ठीक है, तो वो भी आप देख सकते हैं। अब हम चलते हैं डिस्प्ले की तरफ। डिस्प्ले आपको 1.52 इंचेस का इसमें मिल जाता है, और ये फुल स्क्रीन डिस्प्ले है, आपको कोई भी बेजल में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ये देखिए बेजल लेस डिस्प्ले मिल जाता है इसमें। ये वाइट वॉलपेपर मैंने इसीलिए लगा दिया ताकि आप देख सकें, ठीक है।
और अगर मैं बात करूँ इसके रेजुलेशन की, तो वो 360 बाई 360 का रेजुलेशन मिल जाता है, तो हायर रेजुलेशन मिल जाता है, इसलिए डिस्प्ले इसकी काफ़ी वाइब्रेंट लगती है। 600 निट्स के इसमें पीक ब्राइटनेस मिल जाती है, तो आउटडोर में सनलाइट के अंडर आप अगर वॉच को ऑपरेट करना चाहते हैं तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं जाएगी आपको, ठीक है। और ये जो हमारा ग्लास लगा हुआ है ये टफंड ग्लास है, क्योंकि ये देखिए रग्ड वॉच है तो रग डिज़ाइन में भी बनाई गई है और इसकी जो ग्लास है, जो बॉडी है, ये काफ़ी मतलब हार्ड बनाई गई है। तो इस, ये टफंड ग्लास है, आपका ईज़िली आप ट्रैकिंग वगैरह में जाते हैं, माउंटेन वगैरह में जाते हैं, फॉरेस्ट कैंपेन में जाते हैं, तो कोई भी वहाँ पे प्रॉब्लम नहीं जाएगी। ये टफंड ग्लास है, अगर गिर गिरा भी जाती है तो ये जल्दी से क्रैक नहीं होगा। और यहाँ पे आप देखोगे तो आपको थ्री फंक्शनल यहाँ पे बटन मिल जाती हैं। तो ये एक तो पावर ऑन ऑफ और बैक का काम कर जाती है ये। यहाँ पे आपको क्राउन मिल जाता है जो कि मेटल का बना हुआ है और ये वर्किंग क्राउन है, आप इससे वॉच फेस चेंज कर सकते हैं। ये देखिए मैं चेंज कर रहा हूँ और क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, टेक्सचर भी अच्छा लग रहा है इसका और मेटल का बना हुआ है ये, तो वो भी अच्छा लग रहा है मुझे। और इससे आप मेन्यू भी एक्सेस कर सकते हैं, ये देखिए क्राउन करके, तो आपको ज़्यादा टच करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपका हैंड गीला है और जल्दी से ये वर्क नहीं कर रहा है तो आप इससे क्राउन से कर सकते हैं, ठीक है। और ये जो हमारा आप तीसरा जो बटन है, जो तीसरा बटन है वो स्पोर्ट मोड के लिए है डायरेक्ट। तो आप जैसे इसको प्रेस करेंगे तो स्पोर्ट मोड आ जाएगा और आपको जो भी करना होगा इससे आप ईज़िली स्पोर्ट, ये देखिए आप ऑपरेट कर सकते हैं। अब अगर मैं इसके बिल्ड क्वालिटी की बात करूं तो आपको बिल्ड क्वालिटी इसकी टॉप नॉच मिल जाती है। क्यों? क्योंकि ये यहाँ पे आपको मेटल फ्रेम मिल जाता है अपर साइड, तो ये काफ़ी मतलब रफ लुक दे देता है। आपको ये मेटल की बटन तीनों मिल जाती हैं, स्क्रूज लगे हुए हैं वो भी मेटल्स के हैं, तो काफ़ी अच्छा लगा मुझे। और बैक साइड आपको ये फ्रेम मिलता है वो पॉलीकार्बोनेट का मिलता है। क्यों? क्योंकि ये I P sixty eight के साथ आती है, तो ये पूरा पैक है, मतलब यहाँ से कोई भी ये जो पैनल है हमारा बैक पैनल वो ओपन नहीं होगा, ये पूरा पैक है अच्छे से, पूरा प्लास्टिक है ये, ये और ये पूरा ऐसे पैक है। तो वो I P sixty eight के लिए बनाया गया है ताकि इसमें पानी वगैरह ना जाए, आप स्विमिंग वगैरह करते हैं तो उसके लिए कोई दिक्कत ना जाए, ठीक है। अगर मैं बात करूँ इसके डिस्प्ले की फंक्शनैलिटी की, तो काफ़ी स्मूथ वर्क करता है, कोई भी स्टटर वगैरह नहीं है इसमें, काफ़ी अच्छे से स्मूथ वर्क करता है। मतलब इसमें मेंशन तो नहीं है कि 60 हर्ट्ज़ का डिस्प्ले है या फिर 45 का है, जैसा भी हो, इसमें मेंशन नहीं है, बट I think ये पूरा 60 हर्ट्ज़ टाइप में वर्क करता है, कोई भी मतलब लैगिंग का इशू नहीं आता है इसमें। अब चल लेते हैं मेन्यू की तरफ। तो मेन्यू में आपको मैं दिखा देता हूँ, यहाँ पे आपको कई सारी चीज़ें मिल जाती है, जहाँ पे आपको टेलीफोन मिल जाता है, आप कॉन्टैक्ट्स ऐड कर सकते हैं, ठीक है। और टेलीफोन में आप डायरेक्ट डायल पैड से इसको किसी को भी कॉल मिला सकते हैं। कॉल रिकॉर्ड्स का ऑप्शन मिल जाता है तो कॉल हिस्ट्री भी रहेगी। वॉइस असिस्टेंट मिल जाता है तो वॉइस असिस्टेंट आप डायरेक्ट यहाँ से भी कर सकते हैं और इसको प्रेस करके रखेंगे तब भी वॉइस असिस्टेंट एक्टिव हो जाता है। ये देखिए, तो वो भी आप देख सकते हो। बाकी यहाँ से आप डाटा वगैरह ट्रैक कर सकते हैं, क्या डाटा है आपका वगैरह वगैरह, आपने कितने स्टेप्स चले हैं वगैरह। और ये वर्कआउट का मोड मिल जाते हैं और ये बटन सेम काम करेंगे इससे, ठीक है। वर्कआउट रिकॉर्ड्स आपको यहाँ से मिल जाता है और हार्ट रेट का यहाँ से आपको मिल जाता है। तो हार्ट रेट मैं एक बार चेक कर लेता हूँ टेबल में रख के कि क्या ये शो करता है कि नहीं करता है, ताकि हमको पता चल जाए कि ये सेंसर वियर डिटेक्ट्स के साथ आते हैं कि नहीं आते हैं। तो देखिए आप यहाँ पे वर्क नहीं कर रहा है, ये देखिए please wear watch properly option आ रहा है और ये देखिए वॉच वियर प्रॉपरली शो कर रहा है इसमें। हार्ट रेट तो हमने बता दिया। स्लीप ट्रैकिंग आपको अच्छी खासी मिल जाती है, स्लीप ट्रैकिंग के रिकॉर्ड्स यहीं पे आपको दिख जाएंगे, वो भी आप देख सकते हो। ब्लड प्रेशर मॉनिटर आपको मिल जाता है, तो ब्लड प्रेशर वगैरह भी आप नाप सकते हो, बट बीपी के लिए मैं इतना रिलाई नहीं करता हूँ, आप हेल्थ इक्विपमेंट ही यूज़ करें वो ज़्यादा सही रहेगा। ब्लड ऑक्सीजन का ऑप्शन यहाँ पे मिल जाता है, ये देखिए आप देख सकते हैं। और ये भी जैसे ही आप पहनेंगे वृष्ट में तभी ये डिटेक्ट करता है, तो वियर डिटेक्शन के साथ आता है। ये काफ़ी अच्छा लगा मुझे, फेक सेंसर नहीं दिया है इसमें। और यहाँ पे आप मैसेज की नोटिफिकेशंस वगैरह देख सकते हैं मेन्यू में। वेदर का ऑप्शन मिल जाता है, तो वेदर में आप देख सकते हो, जैसे ही आप एप्लीकेशन से कनेक्ट करेंगे, लोकेशन ऑन करेंगे तो वेदर का ऑप्शन आ जाता है इसमें। आप चलते हैं हम नेक्स्ट, तो फीमेल ट्रैकिंग का भी ऑप्शन मिल जाता है, जो कि आप डायरेक्ट ऐप से ऑन कर सकते हैं फीमेल ट्रैकिंग, ठीक है। तो वहाँ से भी आप, मतलब फीमेल के लिए भी अच्छी रहेगी कि अगर ट्रैकिंग करने जाते हैं, माउंटेन में जाते हैं, आपको ज़्यादा शौक़ है जंगल वगैरह में जाना, तो फीमेल के लिए भी मैं ये वॉच सजेस्ट करूँगा। फीमेल ट्रैकिंग का भी ऑप्शन है इसमें। म्यूज़िक कंट्रोल कर सकते हैं आप यहाँ से, ये देखिए म्यूज़िक कंट्रोल कर सकते हैं, वॉल्यूम को अप एंड डाउन कर सकते हैं और नेक्स्ट एंड प्रीवियस सॉन्ग कर सकते हैं इससे। यहाँ पे आपको ब्रीथ ट्रेनिंग का ऑप्शन मिल जाता है, तो ब्रीथ की ट्रेनिंग भी आप ले सकते हैं। ये ऑप्शन सही लगे मुझे, कुछ कुछ सारी चीज़ें रगड़ वॉच में भी डाल रखे हैं। क्यों? क्योंकि आप जैसे ही ट्रैकिंग वगैरह में जाते हैं तो इन चीज़ों की ज़रूरत पड़ सकती है कभी भी, तो वो मुझे सही लगा। स्टॉप वॉच आप देख सकते हैं, यहाँ पे टाइमर लगा सकते हैं, अलार्म क्लॉक का ऑप्शन है और सबसे सही बात यहाँ पे आपको गेम मिल जाते हैं। तो 2042 गेम एंड स्लाइडर अनलॉक, ये दो गेम आपको मिल जाते हैं इसमें प्री लोडेड, तो वो भी आप देख सकते हो। अच्छी चीज़ ये है कि आपको कैलेंडर मिल जाता है, तो कैलेंडर आप देख सकते हैं, अच्छे खासे ऑप्शन के साथ मिल जाता है, फुल कैलेंडर मिल जाता है इसमें। या आपको ऑप्शन मिल जाता है कैलकुलेटर का, तो कैलकुलेटर भी इन्होंने अच्छे से दिया है, तो आपको मोबाइल निकालने की ज़रूरत नहीं है। कहीं भी अगर आपको कुछ कैलकुलेट करना है तो ईज़िली आप वॉच से कैलकुलेट कर सकते हैं। चलते हैं नेक्स्ट में, तो फाइंड फ़ोन का ऑप्शन मिल जाता है। और सबसे मेन बात, इस रेंज में ढाई हज़ार की वॉच में आपको कॉम्पास दिया गया है इसमें, ये देखिए बढ़िया अच्छे से वर्क करता है। और ट्रैकिंग के लिए रग्ड वॉच है ये, ट्रैकिंग के लिए आउटडोर वॉच है ये, तो उसमें कंपास का अच्छा खासा रोल होता है। आजकल के जो वॉचेस हैं हमारी स्मार्ट वॉचेस, तो मतलब कई सारे फीचर्स तो ठूस के भर के मतलब दे देते हैं, बट कंपास नहीं देते हैं इस रेंज में। तो ये मुझे काबिल तारीफ़ लगा, ये फीचर इसका ये यूनिक फीचर है। तो आप इस वॉच को कंपास के लिए भी ले सकते हैं, मतलब स्पेशली अगर इस फीचर्स के लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, और वॉच तो अच्छी है ही है, ठीक है। तो और नेक्स्ट चलते हैं, आपको यहाँ से कैमरा कंट्रोल का भी ऑप्शन मिल जाता है, तो आपको कोई पिक्चर सेल्फी वगैरह क्लिक करनी है तो ये ऑप्शन भी काफ़ी अच्छा है। और नेक्स्ट चलते हैं यहाँ पे सेटिंग। तो सेटिंग में आपको मिल जाती है कई सारी चीज़ें। मेन्यू स्टाइल, तो इसमें फोर मेन्यू स्टाइल मिल जाता है आपको, टाइल वगैरह सारी चीज़ें मिल जाती हैं। और बैक चलते हैं यहाँ से, डिस्प्ले में आपको कई सारी सेटिंग्स मिल जाती है। वॉच फेस आप यहाँ से चेंज कर सकते हो, ब्राइटनेस अप एंड डाउन कर सकते हैं यहाँ से आप ईजिली। स्क्रीन टाइम आप सेट कर सकते हैं, raise to wake, on off, on and off, मतलब ऑन एंड ऑफ तो नहीं, बट इसकी टाइमिंग आप सेट कर सकते हैं। ये देखिए, तो आप टाइमिंग सेट कर सकते हैं यहाँ से, ये देखिए। और यहाँ पे ए ओ डी का भी ऑप्शन दिया गया है, जबकि ये एमोलेड डिस्प्ले नहीं है, बट फिर भी इसमें ए ओ डी का ऑप्शन दिया गया है, तो हम एक बार चेक कर लेते हैं। ये देखिए, तो ये ए ओ डी का ऑप्शन इसमें दिया गया है। इससे बैटरी ज़्यादा कंज्यूम होगी, आप इसको ऑन करके रख सकते हैं, आपके ऊपर है ये, या फिर आप ऑफ करके रखिए ताकि बैटरी अच्छी खासी इसमें चल सके। और ये रेज टू वेक के साथ काम करती है, ठीक है। इसका ए ओ डी जो है, ये देखिए, रेज टू वेक के साथ काम करती है ईजिली, तो कोई दिक्कत नहीं जाएगी आपको। यहाँ पे मैंने आपको ए ओ डी दिखा दिया डिस्प्ले की सेटिंग में। अब बैक चलते हैं और यहाँ पे आपको बैटरी का ऑप्शन मिल जाता है। आप यहाँ से बैटरी परसेंटेज और सेविंग मोड में इसको कन्वर्ट कर सकते हैं। वाइब्रेशन एंड रिंग का ऑप्शन मिल जाता है, mode, vibration and ring, mute vibration and vibration and ring, आपको ये तीनों ऑप्शन मिल जाते हैं। तो म्यूट भी कर सकते हैं, वाइब्रेशन सिर्फ वाइब्रेशन में डाल सकते हैं, या फिर वाइब्रेशन एंड रिंग में डाल सकते हैं। और यहाँ से आपको वाइब्रेशन इंटेंसिटी मिल जाती है, तो ऑफ, सॉफ्ट एंड स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। मैं सॉफ्ट में कर देता हूँ। और अब चलते हैं नेक्स्ट में, तो लैंग्वेज मिल जाती है इसमें। तो अब मल्टी लैंग्वेज सपोर्ट करता है ये, बट इंग्लिश सपोर्ट करता है, हिंदी सपोर्ट नहीं करता है, तो हम इसको इंग्लिश में ही रखेंगे। पासवर्ड का भी ऑप्शन मिल जाता है, तो आप पासवर्ड मतलब इसमें डाल सकते हैं ताकि आपकी कोई भी नोटिफिकेशन वगैरह वॉच मतलब एक्सेस मतलब एक्सेस ना कर पाए। यहाँ पे सिस्टम मिल जाता है, सिस्टम इन्फॉर्मेशन, यहाँ पे आप देखोगे firmware version, name, Bluetooth name, Wise Crest Pro वगैरह जो भी मॉडल नेम है, शट डाउन रिसेट का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पे आपको बी I S E labelling मिल जाता है और ये मेड इन इंडिया ब्रांड है, इसमें लिखा हुआ है। ambrane तो मेड इन इंडिया है ये, बट ये वॉच भी मेड इन इंडिया है, वो भी आप देख सकते हैं। ये रही हमारी सेटिंग की बात। तो जैसे ही आप इसको एप्लीकेशन के थ्रू जैसे आप डाउनलोड करोगे और कनेक्ट कर लेंगे तो ये कनेक्टेड ईजिली हो जाती है। और यहाँ पे कई सारे ऑप्शंस आ जाते हैं कि सैनिटरी रिमाइंडर वगैरह, नोटिफिकेशन वगैरह, तो आप एक्सप्लोर कर लेना। बाकी अब मैं बात करूँ वॉच फेसेस की, तो ओवर हंड्रेड वॉच फेस मिल जाते हैं और आप डेली चेंज कर सकते हो। काफ़ी अच्छे एनिमेटेड वॉच फेसेस मिलते हैं, इनपुट के साथ वर्क करते हैं, मतलब जो वॉच फेसेस है वो वर्क करते हैं, जो भी इनपुट आइकन्स बने होते हैं इसमें। तो कई सारे वॉच फेसेस ऐसे हैं जो वर्क करते हैं। इनमें से मैं आपको एक इंस्टॉल करके दिखा देता हूँ कि इनपुट के साथ कैसे वर्क करता है। तो ये वाला वॉच फेस है, काफ़ी अच्छा वॉच फेस लग रहा है, ये कलरफुल और कई सारी डिटेल्स दिखा रहा है। और नीचे के जो आइकन्स हैं वो टच इनपुट वर्किंग है, तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं जाएगी आपको। यहाँ से डायरेक्ट आप इन चीज़ों को एक्सेस कर सकते हैं, वो मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा। और ये जो एप्लीकेशन है वॉच फेसेस के मामले में काफ़ी रिच है, कई अच्छे वॉच फेसेस मिल जाते हैं, एनिमेटेड मिल जाते हैं, क्योंकि मैंने अभी तक जितने स्मार्ट वॉचेस यूज़ किए हैं तो उसके अकॉर्डिंग तो मुझे ये सारे वॉच फेसेस मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगे हैं और अट्रैक्टिव लगे हैं, लुक वाइज डिज़ाइन वाइज तो बहुत अच्छे लगे मुझे। और इसमें आप अपना फेस वगैरह जो भी फ़ोटोज़ वगैरह हैं वो भी आप कस्टम डायल मतलब कस्टमाइज़ कर सकते हैं। कस्टमाइज़ के बहुत ही कम ऑप्शन है, बट आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं फ़ोटो और एक वॉच लगा सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं जाएगी आपको। और इस वॉच में आपको I P sixty eight की रेटिंग मिल जाती है, तो अगर आपको स्विमिंग करना है या फिर बारिश हो रही है या फिर जैसे माउंटेन और ट्रैकिंग में आप जाते हैं तो बारिश में फंस गए हैं तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं जाएगी। I P sixty eight की रेटिंग है, आप बिंदास जाइए पहन के, कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए कर लेते हैं एक स्पीकर और कॉलिंग टेस्ट।
एयरटेल में आपका स्वागत है। एयरटेल 5G plus अब लाइव है। सेल्फ सर्विस के लिए एक दबाएं। अपनी dedicated relationship team duplicate bill के लिए एक दबाएं। ब्रॉडबैंड और फिक्स लाइन सेवाओं से संबंधित समस्याओं के दो दबाएं। अपनी डेडिकेटेड रिलेशनशिप टीम से बात करने के लिए तीन दबाएं। अपना Airtel Xstream fibre landline number enter करें। एक दबाएं। अपना Airtel Xstream fibre account number enter करें। दो दबाएं।
तो जैसे आपने देखा कि इसमें स्पीकर काफ़ी लाउड मिल जाता है और आप डायरेक्ट फ़ोन मतलब वॉच से फ़ोन में कॉल ट्रांसफ़र कर सकते हैं ईज़िली, कोई भी प्रॉब्लम नहीं जाएगी। और इसकी जो माइक की क्वालिटी है वो मुझे बहुत अच्छी लगी। मैंने दो तीन चार कॉल्स ऐसी ली हैं इस वॉच से, तो काफ़ी अच्छी क्वालिटी थी यार, काफ़ी दूर से मतलब ये कैच कर लेती है आपकी आवाज़ और सामने वाले को अच्छी लाउड आवाज़ जाती है, तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं जाएगी। एक्चुअली ये आउटडोर रग्ड वॉचेस वो मतलब वॉच है, तो इन्होंने अच्छा खासा मतलब इसमें माइक दिया हुआ है, तो ब्लूटूथ कॉलिंग के लिए तो ये परफेक्ट वॉच है और स्पीकर क्वालिटी भी काबिल तारीफ़ है। इसमें आप डायरेक्ट म्यूज़िक वॉच से ही सुन सकते हैं और ऑपरेट कर सकते हैं वॉल्यूम वगैरह। और जब भी इसमें कॉल आती है तो इसमें रिंग टोन बजती है और वो कस्टमाइज़ नहीं होती, एक सिंगल रिंग टोन बजती रहती है।
और यार ये वॉच मैं आपको पहन के दिखा रहा हूँ मतलब काफ़ी कंफर्टेबल वॉच है। इसका जो स्ट्रैप है काफ़ी मतलब कंफर्टेबल है, सॉफ्ट है, तो पहनने में काफ़ी अच्छी लग रही है। मेरे वेस्ट मीडियम मतलब थिक है, मीडियम है, तो कोई भी दिक्कत नहीं जाती है, काफ़ी अच्छी लग रही है। और इसमें रेज टू वेक का जो फीचर है वो काफ़ी अच्छे से वर्क करता है, हर बार वर्क करता है और काफ़ी फास्ट वर्क करता है। आप देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा अच्छे से और फास्ट वर्क कर रहा है इसका रेज टू वेक फीचर। अब बात कर लें इसकी बैटरी की, तो बैटरी आपको तीन घंटे के अंदर अंदर फुल चार्ज मिल जाती है, ज़ीरो टू हंड्रेड तीन मतलब थ्री आवर्स में ईजिली चार्ज हो जाती है। और अगर बैटरी बैकअप की बात करें तो आपको थ्री डेज़ का इसमें अराउंड ब्लूटूथ कॉलिंग के साथ आपको बैकअप मिल जाएगा। और अगर आप ब्लूटूथ कॉलिंग यूज़ नहीं करते हैं तो फाइव टू सिक्स डेज़ का ईजिली बैटरी बैकअप मिल जाता है। इवन सेवन डेज़ का भी कंपनी क्लेम करती है, but five to six days का आपको मिल जाएगा। तो गाइस अब आ जाते हैं कंक्लूजन पे। तो कंक्लूजन के तौर पे मैं यही बोलूँगा कि अगर आपको रग्ड smart watch चाहिए और ढाई हज़ार के रेंज में चाहिए तो अभी ये लॉन्च प्राइस में टू फोर डबल नाइन में है, तो उसको आप चेकआउट कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा फ्लिपकार्ट का, तो वहाँ से आप चेकआउट कर सकते हैं। बाकी अगर कंक्लूजन में बोलूँ तो अगर आप ब्लूटूथ कॉलिंग के साथ एक रग्ड वॉच चाहिए तो ब्लूटूथ कॉलिंग इसकी अमेजिंग है, अमेजिंग माइक है, स्पीकर अमेजिंग है और डिज़ाइन वाइज भी अमेजिंग है, बिल्ड क्वालिटी अच्छी है इसकी और डिस्प्ले काफ़ी बड़ा है, वॉच फेसेस आपको बहुत ज़्यादा अच्छे मिल जाते हैं, तो कोई प्रॉब्लम नहीं जाने वाली आपको। रोटेटिंग क्राउन मिल जाता है इसमें, क्योंकि रग्ड वॉचेस में रोटेटिंग क्राउन बहुत ही कम मिलते हैं। और थ्री बटन मतलब पुश बटन का आपको फंक्शन भी मिल जाता है। स्ट्रैप काफ़ी अच्छा है, ट्वेंटी टू एम एम का है, आप चेंज कर सकते हैं बाहर के मार्केट से कोई भी लेकर, तो आप इजीली उसमें कोई दिक्कत नहीं जाने वाली। हाँ, अगर इम्प्रूवमेंट की मैं बात करूँ, इसमें एक सजेशन की बात करूँ, तो इस वॉच में अगर इन्होंने अगर वायरलेस चार्जिंग दे दी होती तो ये काबिल तारीफ़ वॉच बन जाती। अभी भी काबिल तारीफ़ है, इसमें सारे फीचर्स ठूस ठूस के भरे हैं, कैलकुलेटर, कैलेंडर, अच्छा खासा ब्लूटूथ कॉलिंग, ये सारी चीज़ें हैं इसमें। कॉम्पस भी आपको इस वॉच में मिल जाता है। तो ढाई हज़ार के रेंज में कॉम्पस के साथ एक वॉच चाहिए, रग्ड वॉच चाहिए, तो ये वॉच हंड्रेड परसेंट मैं रिकमेंड करूँगा। हाँ, अगर आपको वायरलेस चार्जिंग चाहिए और एमोलेड डिस्प्ले चाहिए तो ये वॉच मैं आपके लिए नहीं बोलूँगा। अगर आपको मतलब ऐसा कुछ है कि एमोलेड डिस्प्ले और वायरलेस चार्जिंग चाहिए तो इसमें ये दो चीज़ें नहीं मिलती हैं। अदरवाइज़ ये वॉच हंड्रेड परसेंट रिकमेंडेड है, आप इसको जाकर चेकआउट करिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, तो आप वहाँ से जाइए ज़रूर। बाकी वीडियो कैसा लगा आप बताइएगा, लाइक कीजिएगा वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और शेयर ज़रूर कीजिएगा। बाकी बताइएगा नेक्स्ट अनबॉक्सिंग और रिव्यू आप किस चीज़ का देखना चाहते हैं, तो मैं कोशिश करूँगा उसको बनाने के लिए। बाकी thank you, thank you very much.